Hello guys, welcome to Pargati Idea. आज हम क्लास सेवन्थ के हिस्ट्री सब्जेक्ट के फर्स्ट चैप्टर, जिसका नाम है tracing changes through a thousand years, इसको पढ़ेंगे। इस चैप्टर में क्या है, इस चैप्टर में ये बताया गया कि हिस्टोरियंस जब अ, किसी डॉक्यूमेंट्स को पढ़ते हैं टैक्स वगैरह की हेल्प से, ठीक है, तो पास्ट के जो थाउजेंड्स ईयर में किस तरह से क्या-क्या डिफरेंसेस आए, किस तरह से क्या-क्या चेंजेस आए, उन सब के बारे में हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। द वर्ड फॉरेनर, फॉरेनर जो है, अ, पहले फॉरेनर का यूज जो है किस वर्ड में लिया जाता है, someone who is not Indian but in medieval period, यानी कि मिडिवल पीरियड में के फॉरेनर का मीनिंग क्या लिया जाता था, who was not a part of particular society और कल्चर। ओके, तो मतलब क्या क्या कि पहले जो है फॉरेनर का मीनिंग है, आज के टाइम पे हम फॉरेनर का मीनिंग क्या लेते हैं कि जो इंडियन नहीं है, ओके, वही जो है फॉरेनर हो गया, यानी कि जिसके पास इंडियन सिटीजनशिप नहीं है वो फॉरेनर हो गया। लेकिन मिडवल पर्सन के टाइम में, मिडवल पीरियड में फॉरेनर किसको माना जाता था, वो पर्सन जो एक पर्टिकुलर कल्चर या सोसाइटी से बिलोंग नहीं करता, दूसरी साइड, यानी कि हम कह सकते हैं कि एक गांव से, जैसे फॉर एग्जांपल हम ले सकते हैं कि आ, मैं अपने गांव से जो है दिल्ली पढ़ने के लिए जाती हूँ, तो जो दिल्ली के लोग हैं वो मेरे को क्या बोलेंगे, मेरे को फॉरेनर मानेंगे। ओके, और उस टाइम पे जो है हिंदी लैंग्वेज में उसी वर्ड का मीनिंग क्या बोलते थे, परदेशी बोलते थे, उर्दू में क्या बोलते थे, अजनबी। ओके, तो मतलब लैंग्वेज के अकॉर्डिंग भी उनके नेम चेंज हो जाते थे और जो है टाइम पीरियड के अकॉर्डिंग भी उनका मीनिंग चेंज होता था। पहले मिडिवल पीरियड में फॉरेनर क्या है, कोई पर्टिकुलर सोसाइटी और कल्चर से का पार्ट ना हो वो फॉरेनर। आज के टाइम पे क्या हो गया कि जो इंडियन कॉन्स्टेक्ट इंडियन सिटीजन नहीं है वो क्या हो गया, फॉरेनर। ओके, तो ये सारी चीज़ें आ गई। लैंग्वेज के अकॉर्डिंग जो है फॉरेनर क्या हो गया, परदेशी और अजनबी बोला जाएगा। अब नेक्स्ट वो जो आता है वो आता है हिस्टोरियन एंड देयर रिसोर्सेज। देखो, किसी भी हिस्टोरियन को अपने कॉन्टेक्स्ट या अपना जो वो भी मटेरियल प्रोवाइड करना होता है, उसके बारे में कोई भी रिसर्च करनी होती है, उसके लिए उसे कुछ किसी न किन्हीं सोर्सेज की जो है ज़रूरत होती है। हमने सिक्स क्लास में भी पढ़ा था कि उन्हें किसी किन किन जो है सोर्सेज की ज़रूरत होती है। This year रफली we are going to study the thousand years of seven hundred to seventeen fifty. देखो, मैं ये पहले ही बताया कि इस बुक में हम यही पढ़ेंगे कि सात सौ से लेकर सत्रह सौ पचास तक, यानी कि सेवन हंड्रेड से लेकर सेवनटीन फिफ्टीन ईयर्स के अकॉर्डिंग जो थाउजेंड ईयर्स का जो गैप है, इनमें क्या क्या हुआ, किस तरह से हुआ, उसको स्टडी करेंगे। अब हिस्टोरियन जिन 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 रिसोर्सेज का यूज़ करते हैं, हिस्टोरियन स्टिल रिले, यानी कि सिक्स क्लास में भी हमने पढ़ा था कि वो कौन कौन से रिसोर्सेज का यूज़ करते हैं, कॉइन्स का यूज़ करते हैं, इंस्क्रिप्शंस का यूज़ करते हैं, आर्किटेक्चर का यूज़ करते हैं और टेक्सचुअल रिकॉर्ड्स का यूज़ करते हैं। इन सारी चीज़ों का जो है आ, वो यूज़ करते हैं अपने रिसोर्सेज को, यानी कि अपने अपने स्टडी को या रिसर्च को कंप्लीट करने के लिए इन रिसोर्सेज का यूज़ करते हैं सोर्सेज का। आ, जो टेक्सटल रिकॉर्ड थे वे इंक्रीज हो गए थे इन दिस पीरियड। जो मिडवेल पीरियड था उसमें जो टेक्सटल रिकॉर्ड थे वो इंक्रीज हो गए थे। बाकी जो सेम थे या थोड़े बहुत जो है चलते रहते, लेकिन जो टेक्सचुअल रिकॉर्ड थे वो ज़्यादा जो है इंक्रीज हो गए थे। इस एरिया इस टाइम पे क्या होता था कि जितने भी हिस्टोरियंस थे वो ज़्यादा से ज़्यादा रिकॉर्ड कर लिखने की जो लिखते थे और जो है ज़्यादा से ज़्यादा क्रॉनिकल्स लिखने पे बिलीव करते थे। ये सारी चीज़ें जो हैं तो क्यों उसके पीछे रीज़न क्या था? This period paper become cheaper and was available more widely. तो मतलब इस टाइम पे जो पेपर था, कागज़ जो जिसको हम कहते हैं, वो जो है सस्ता मिलने लग गया था और सबके लिए जो है ये कह सकते हैं ना कि आम लोगों के यूज़ के लिए मिल मतलब अवेलेबल हो गया था। तो मतलब ज़्यादा मात्रा में मिलने लग गया था और सस्ता भी मिलने लग गया था। Okay, people wrote holy text. तो उस टाइम पे जो है ज़्यादातर क्या होता था कि जो पीपल जो ये हिस्टोरियन जो लिखने वाले होते थे ये क्या लिखते थे, जो होली टेक्स्ट जैसे धार्मिक ग्रंथ जिनको हम बोलते हैं वो लिखते थे। फिर chronicles of rulers were written, जो रूलर्स होते थे जिनके अंडर वो रहते थे तो उन रूलर्स की उन रूलर्स के क्रॉनिकल्स जो हैं वो लिखे जाते थे। क्रॉनिकल्स क्या होते हैं? क्रॉनिकल्स होते हैं that record record of historical events happenings as they have taken place during the age और पीरियड्स। यानी कि वो रिकॉर्ड हिस्टोरिकल इवेंट्स के या उस टाइम पे जो भी किसी जगह पे कोई घटना हुई या उस टाइम पीरियड में कुछ जो हुआ है उन सब का जो रिकॉर्ड रखना होता था वो सारा चीज़ें जो है उनको हम क्रॉनिकल्स बोलेंगे। तो इसमें क्या आता था कि जो इस पीरियड में जो रूलर्स के क्रॉनिकल्स हैं वो लिखे गए थे। नेक्स्ट आता है कि लेटर्स और teaching of saints, petitions and judicial records. तो लेटर्स लिखे जाते थे, सेंट्स जो अपने थॉट वगैरह लिखते थे, और पिटिशंस यानी कि किसी जैसे किंग वगैरह होते थे तो उनके दरबार में कोई चिट्ठी वगैरह लिखी जाती, लेटर लिखा जाता था, या फिर जो है कोई जैसे जुडिकल यानी कि कोई न्याय करता था, किसी के साथ कोई क्राइम होता था तो फिर उसके बाद जस्टिस दिया जाता था, तो उसका रिकॉर्ड जो है वो सब रखा रखा जाता था इस टाइम पीरियड में। ओके, फिर कहता है this become all the sources of the history of for historians. तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये क्या होते थे, ये सोर्स बनते थे हिस्ट्री बनाने के लिए हिस्टोरियंस के। ओके, अब ये कहते हैं कि भी ये circulated, how it was circulated, तो ये सर्कुलेटेड कैसे हुए? Because there were no printing press at the time. तो इस टाइम पे जो है ये हमारे माइंड में क्योंकि कागज़ तो अवेलेबल था लेकिन जो है प्रिंटिंग प्रेस उस टाइम पे अवेलेबल नहीं। का आंसर है कि at that time manuscripts are use. तो देखो प्रिंटिंग प्रेस अवेलेबल नहीं थी तो मैनुस्क्रिप्ट स्क्रिप्ट्स जो हैं वो यूज़ की जाती थी इनके सर्कुलेशन के लिए। ओके, अब क्वेश्चन पुटा पता है कि मैनुस्क्रिप्ट्स क्या हैं, what are the manuscripts and the scribes. Okay, तो ये नेक्स्ट टॉपिक है मैनुस्क्रिप्ट्स।
Hand written books usually collected by the wealthy people, rulers, monasteries and the temple. ठीक है, तो ये क्या कहता है कि वो हैंड रिटन बुक उनके बारे में जो उस टाइम पे मतलब कि जो वेल्दी पीपल यानी कि रिच पीपल जो होते थे या रूलर्स होते थे वो, या टेंपल वगैरह में जो रहने वाले जो एक तरह से हम कह सकते हैं पंडित या पुरोहित जो बड़े बड़े जो है तो उन्होंने जो भी बुक लिखी थी उनको हैंड रिटन बुक होती थी, यानी कि हाथ से लिखी हुई बुक थी, उन सबको जो है हम मैनुस्क्रिप्ट्स बोलेंगे। They were kept in libraries and archives. तो उनको कहाँ रखा जाता था? उनको लाइब्रेरी में रखा जाता था या फिर आर्चिव्स में। आर्चिव्स क्या होते हैं? एक तरह से हम उनको लाइब्रेरी ही बोल सकते हैं जहाँ पर जो है पुराने यानी कि हम हिस्टोरिकल जितने भी स्क्रिप्ट्स वगैरह होते हैं या हिस्टोरिकल रिकॉर्ड जो होता है उसको हम कहाँ पे रखते हैं, वो जो रखने की जो जगह होती है उसको हम आर्चिव्स बोलेंगे। एक तरह हिंदी में उसको अभिलेखागार बोलते हैं। ओके, तो manuscripts were written by scribes. तो मैनुस्क्रिप्ट्स हैं वो लिख, भाई मैनुस्क्रिप्ट्स हैंड रिटन बुक थी, तो हैंड रिटन बुक के लिए कोई लिखने वाला भी होना चाहिए, तो कौन थे वो, उनको बोला जाता था स्क्राइब्स। तो स्क्राइब क्या हो गया कि in excellent copy writer who copied manuscript by hand. तो uh, जो मैनुस्क्रिप्ट्स थी उनको जो है कॉपी करने वाला जो होता था उसको जो है स्क्राइब बोला जाता था। आ, देखो आ, आप लोगों ने भी कई बार ऐसा हुआ कि, कि स्कूल से छुट्टी ले ली, आ, स्कूल में नहीं आए तो आपका होमवर्क रहता है, आपने किसी फ्रेंड से नोटबुक ली, उस नोटबुक को आपने एज इट इज़ जो उसने होमवर्क दिया था उसको एज इट इज़ जो है आपने कॉपी कर दिया। तो वो कॉपी यानी कि हैंड रिटन बुक तो क्या होगी, जो लिखने वाला कौन हो गया, आपका फ्रेंड हो गया जिसने हैंड रिटन लिखी थी। ओके, वो उसकी कॉपी किसने की, आपने की। तो जो बुक लिखी गई थी वो क्या थी, वो हैंड रिटन थी, तो वो क्या हो गई, मैनुस्क्रिप्ट हो गई। और उसकी फिर कॉपी किसने की, आपने की, तो आप क्या हो गए, स्क्राइब्स मैनुस्क्रिप्ट लिखते थे तो उसमें जो है कुछ ना कुछ स्मॉल चेंजेस जो है वो अपने आ, उसमें स्क्रिप्ट को लिखने में कर देते थे। तो ये चेंजेस जो हैं ये टाइम के टाइम के अकॉर्डिंग, जैसे वन कॉपी से दूसरी कॉपी, सेकंड से थर्ड कॉपी ऐसे होती थी, तो उसमें ये जो स्मॉल चेंजेस थे ये ग्रो करते चले जाते थे या बढ़ते चले जाते थे, तो ये डिफरेंस क्रिएट होता चला जाता था। अब कई बार some text become substantially different from one another. अब अगर देखो फर्स्ट कॉपी जो हुई थी, फर्स्ट कॉपी को और जो लास्ट में यानी कि फर्स्ट के बाद सेकंड, थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ, तो ऐसे मतलब जो लास्ट कॉपी और फर्स्ट कॉपी का अगर हम कंपैरिजन करके देखते हैं देखते थे तो मतलब उनके जो टेक्स्ट में है ना उसमें बहुत सारा चेंज आ जाता था। तो ये जो है इसमें मैनुस्क्रिप्ट में स्क्राइब के द्वारा जो कॉपी होते हैं, अब इसी के उसमें जो है ऑथर्स को जब आज हिस्टोरियंस जो है इन रिकॉर्ड्स को जो पढ़ते हैं, इन मैनुस्क्रिप्ट्स को रीड करते हैं, तो उनको एक्चुअल में जो ऑथर क्या कहना चाहता था उसका बारे में पता करने के लिए उनको जो है बहुत सारे मैनुस्क्रिप्ट्स को रीड करना पड़ता था, तब जाके वो कंक्लूजन निकाल पाते थे कि एक्चुअल में ऑथर जो है क्या कहना चाहता है। ठीक है, सेकेंडली क्या था कि जो ऑथर्स थे जो मैनुस्क्रिप्ट्स लिखते हैं अपने क्रॉनिकल्स जो लिखते थे वो डिफरेंट डिफरेंट टाइम्स पे लिखते थे।
तो ये chronicles were hand written often created confusion. तो ये क्रॉनिकल्स थे, ये क्या थे, डिफरेंट क्रिएट कर देते थे किस उसमें आ, कि भाई देखो ए, ए, हर राइटर की जो है आ, हर टाइम पे सेम टाइम पे एक जैसी जो है हैंड राइटिंग नहीं हो सकती, ठीक है। तो वो एक क्रॉनिकल में जो है उसकी लैंग्वेज अलग है, आ, मतलब उसकी जो राइटिंग है वो अलग स्किल है। सेकंड जो क्रॉनिकल अगर वो लिखता है तो उसमें राइटिंग स्किल अलग है। इसका एग्जाम्पल जो है आपकी बुक में भी दिया है, जियाउद्दीन बर्नी जो थे वहाँ उनके दो बुक, उन्होंने दो बुक जो है दो क्रॉनिकल्स लिखे थे, आ, लेकिन 1960 तक जो है हमारे हिस्टोरियंस को ये आ, नहीं पता था कि उन्होंने जो है दो मैनुस्क्रिप्ट्स लिखे उनकी, क्योंकि उस राइटिंग में दोनों मैनुस्क्रिप्ट्स की जो राइटिंग स्किल उसमें जो है डिफरेंस क्रिएट था, तो इस वजह से वो लोग ये पहचान नहीं पाए थे कि ये दोनों ही जो है जियाउद्दीन बर्नी की क्रॉनिकल्स हैं। ओके, चलिए आज के लिए।